नमस्कार दोस्तों, मैं हूं PAWAN PATEL और आप देख रहे हैं REWA TILES MART YouTube channel. आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि स्टेयरकेस में ग्रेनाइट और टाइल्स का मिक्सअप करके किस तरीके से स्टेयरकेस में टाइल्स और ग्रेनाइट को इंस्टॉल किया जाता है। बेसिकली आप स्टेयरकेस में बनी बनाई स्टेप एंड राइजर टाइल्स भी आती हैं, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं और साथ ही साथ ग्रेनाइट की स्टेयरकेस, ग्रेनाइट का भी यूज़ कर सकते हैं स्टेयरकेस में। सो आज बात करेंगे हम किस तरीके से ग्रेनाइट और टाइल्स का यूज़ करके दोनों का सस्ता, सुंदर और टिकाऊ जुगाड़ बनाएंगे ताकि हमारा खर्चा कुछ कम हो जाए, क्योंकि जो ग्रेनाइट की सीढ़ियाँ होती हैं वो काफ़ी मजबूत मानी जाती है। इसलिए आज हम एक ऐसा जुगाड़ बताने वाले हैं जिसके थ्रू आप थोड़े कम बजट में ग्रेनाइट की सीढ़ियाँ लगा सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ग्रेनाइट की। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे 2 मंजिल का ये मकान है और इसमें छत्तीस स्टेप, 36 स्टेप की सीढ़ियाँ हैं। तो, तो 2 मंजिल के मकान में सीढ़ी लगाने में टोटल कितना खर्चा आता है उसके बारे में बात करेंगे। 4 फीट की सीढ़ियाँ हैं तो इसमें जो अपना ग्रेनाइट यूज़ हो रहा है 4 फीट चौड़ाई में और 1 फीट इसकी लंबाई हो गई। तो इसमें टोटल 36 सीढ़ियों का इस्तेमाल होगा और 36 सीढ़ियाँ अपन ग्रेनाइट लगाएंगे। तो सबसे पहले ग्रेनाइट 4 फीट का और 36 नग जो है हमारी सीढ़ियाँ हैं, तो इसमें एक सौ चौवालीस स्क्वायर फीट ग्रेनाइट यूज़ हो जाएगा। बात करें राइज़र की, राइज़र में हम टाइल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं दो बाई चार की टाइल्स हम लोग इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं। तो एक दो बाई दो, दो बाई चार की टाइल्स में अपने को लगभग 3 राइज़र मिल जाएंगे, क्योंकि राइज़र जो है अपना लगभग 6 से 7 इंची का रहता है। तो 6 से 7 इंची के राइज़र में हम एक पीस की टाइल्स दो बाई चार में 3 पीस राइज़र निकाल लेंगे, तो एक पेटी में 6 पीस निकल जाएगा। और 36 सीढ़ियों के लिए अपने को लगभग 6 पेटी का, अ, दो बाई चार की टाइल्स का इस्तेमाल होगा और 2 पेटी हम ले लेते हैं स्कॉटिंग के लिए और कोनों वोनों के लिए। तो टोटल 8 पेटी टाइल्स दो बाई चार की हमारी इसमें इस्तेमाल होगी और 8 पेटी टाइल्स का जो रेट है वो साढ़े छः सौ रुपये है। तो बावन सौ रुपये जो है राइज़र का हो जाए, दो बाई चार की टाइल्स का हो जाएगा जो हमारा राइज़र में इस्तेमाल हो जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे मिड लैंडिंग की। मिड लैंडिंग जिसको हम चौकी कहते हैं वो हमारी तीन बाई आठ की है। तो, अ, 2 मंजिल के मकान में 2 बार चौकी आती है, तो ये 48 स्क्वायर फीट की अपनी चौकी हो जाएगी 2 मंजिल की। इसमें जो ग्रेनाइट यूज़ होगा वो, अ, अपना इसमें ग्रेनाइट लगाया जाएगा। ग्रेनाइट का रेट 100 रुपये है, तो अड़तालीस सौ रुपये जो है हमारा मिड लैंडिंग में लग जाएगा।
फिर इसमें सीमेंट की बात करें तो छः बैग के करीब, छः बोरी के करीब सीमेंट लग जाएगा। साढ़े तीन सौ रुपये के हिसाब से अगर सीमेंट का रेट मैं कैलकुलेट करूँगा तो इक्कीस सौ रुपये सीमेंट में लग जाएगा। और सैंड बालू जो हमारा इस्तेमाल होता है लगभग पंद्रह सौ रुपये का करीब इसमें बालू लग जाएगा। और बात करें लेबर कॉस्ट की तो लेबर कॉस्ट किस तरीके से अपन इसमें कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जो अपनी ग्रेनाइट की स्टेप है। स्टेप अपने छत्तीस नग हैं और चार फीट उसकी चौड़ाई है, तो ये हो जाएगा एक सौ चौवालीस स्क्वायर फीट। और जो स्टेप की जो लेबर कॉस्ट है वो पच्चीस रुपये स्क्वायर फीट रहती है, तो छत्तीस सौ रुपये ग्रेनाइट को इंस्टॉल करने का हो जाएगा। और सेम यही प्रोसेस राइजर में भी रहेगा। राइजर भी छत्तीस नग है और चार फीट का उसकी चौड़ाई है, तो एक सौ चौवालीस स्क्वायर फीट ये भी हो जाएगा और पच्चीस रुपये स्क्वायर फीट इसका रेट है, तो छत्तीस सौ रुपये का भी हो जाएगा। फिर मिड लैंडिंग की बात करें, मिड लैंडिंग 48 स्क्वायर फीट है, पच्चीस रुपये स्क्वायर फीट ग्रेनाइट का रेट है, तो बारह सौ रुपये मिड लैंडिंग का लेबर कॉस्ट हो जाएगा। और स्कॉटिंग की बात करें, स्कॉटिंग इसमें अपनी लगभग 84 स्क्वायर फीट लग जाएगी, पच्चीस रुपये के हिसाब से इक्कीस सौ रुपये की स्कर्टिंग भी लग जाएगी। और बात करें मोल्डिंग की, जो ग्रेनाइट की जो सीढ़ियां हैं उसमें जो अपन ने मोल्डिंग की हुई है, छत्तीस स्टेप हैं तो और चार फीट इसकी चौड़ाई भी है, तो चार फीट हर सीढ़ी की मोल्डिंग की गई है। और एक एक फीट मोल्डिंग का जो रेट है वो एक सौ बीस रुपये स्क्वायर फीट है, तो छत्तीस into four square feet, four चार फीट की जो सीढ़ी है तो ये हो जाएगा एक सौ चवालीस स्क्वायर फीट और एक सौ बीस जो है मोल्डिंग का रेट है, तो सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी रुपये के करीब मोल्डिंग चार्ज हो जाएगा। सो इस तरीके से अपन जब पूरा कैलकुलेशन करेंगे तो हमारी कॉस्ट निकल के आएगी fifty five thousand seven hundred and eighty rupees. So लगभग छप्पन हज़ार रुपये के करीब हमारी टोटल कॉस्ट आएगी ग्रेनाइट की सीढ़ियों को इंस्टॉल करने में, लेबर कॉस्ट और ग्रेनाइट और जो इसमें सीमेंट और बालू यूज़ होती है। तो ये सारे मटेरियल कॉस्ट और लेबर कॉस्ट को मिला के अपना लगभग छप्पन हज़ार रुपये के करीब टोटल कॉस्ट पड़ रहा है। सो गाइज़, देखा आपने कि सीढ़ियों की में ग्रेनाइट लगाने का दो मंजिल के मकान में टोटल कितना खर्चा आता है। सो एक एस्टिमेट अपन ने निकाल दिया है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नॉलेज के साथ। घर बनाने से रिलेटेड आपको बहुत सारी नॉलेज इस वीडियो में, इस चैनल में आपको हमेशा मिलती रहेगी। So thanks for watching.